सांसद आदर्श ग्राम योजना की कहानी ग्रामीणों की जुबानी। आज मैं खड़ा हूँ जिला मुख्यालय से लगभग 35 किलोमीटर के दूर चोपनाडी ग्राम में। जी, मैं आपको याद कराना चाहता हूँ कि इस गांव को सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत गोद लिया गया था और जो यहाँ के राज्यसभा सांसद प्रेमचंद गुप्ता ने अपने जिम्मे रखा था। और दुर्भाग्य की बात है कि इस गांव को गोद में लेने के बाद भी वो एक बार भी इस गांव को देखने तक नहीं आए। पहले मैं आपको ये बता दूं कि सांसद आदर्श ग्राम योजना क्या है। सांसद आदर्श ग्राम योजना 2009-10 में मनमोहन सिंह के सरकार के समय में लाया गया था, जो केवल पांच राज्यों में शुरू किया गया था। उसमें हमारा Jharkhand नहीं आ रहा था। फिर सरकारें बदली, 2014 में भाजपा की सरकार बनी और नरेंद्र मोदी जी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किला से इसकी घोषणा की कि इसको दोबारा से शुरू किया जाए और वो पांच गांव से या पांच राज्य से शुरू करके ये तेरह राज्यों तक पहुंचा दिया गया। तेरह राज्यों में हमारा Jharkhand भी इसमें शामिल था। आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता दूं कि Koderma जिले से दो गांव को सांसद आदर्श ग्राम योजना में शामिल किया गया था। उसमें एक आपका मरकच्चो प्रखंड से चोपनाडी और डोमचांच प्रखंड से ढाब को शामिल किया गया था। ढाब के बारे में तो मैं बाद में बात करूंगा, हमारे साथ कुछ ग्रामीण हैं। मैं आपको वास्तविक स्थिति दिखाना चाहता हूं कि आज भी इस ग्रा <coughs> आदर्श ग्राम योजना का जो भी काम है सारा अधूरा पड़ा हुआ है। मैं कुछ ग्रामीणों से बात करूंगा और उनकी जुबानी में बताऊंगा कि क्या है स्थिति। सर, सांसद आदर्श ग्राम योजना पे यहाँ काम होना था, प्रेमचंद गुप्ता जी सांसद अपने हाथ में गोद लिए हुए थे, तो कभी वो यहाँ आए?
नहीं, वो नहीं आए, एक बार आए थे। दूसरे में हम लोग जो संसद ग्राम सुने, हम लोग बहुत आनंद और खुशी मनाने लगे। इतना बड़ा बड़ा ख्वाब दिखाया गया था, ये काम होगा, ऐसे होगा, बिजली बेड पच्चीस पेशेंट का हॉस्पिटल बनेगा, स्वास्थ्य विभाग अच्छा रहेगा और शिक्षा का विषय में जैसे चारदीवाली वगैरह आप लोग देखें, जैसे तैसे अगल बगल का रोड फोड़ है, रास्ता है, बच्चे लोग को भी तकलीफ होते हैं। ये सब
अभी आप लोग यहाँ कोई बीमार पड़ते हैं तो कैसे आप लोग इलाज करवाते हैं?
बहुत बहुत मुश्किल होता है। माथा फट गया तो यहाँ सिलाई करने वाला कोई डॉक्टर नहीं है। हम लोग को सदर भेजा जाता है तिलैया या तो प्रखंड में मरकचों में। हम लोग को दिक्कत बहुत है स्वास्थ्य के लिए।
डिजिटली डिजिटलकरण का आपके यहाँ क्या व्यवस्था है?
महा ख़राब है डिजिटल के वास्ते एकदम कहेंगे एकदम कुछ ज़ीरो पॉइंट है यहाँ।
कृषि पद्धति की भी सुधार करने की बात की गई थी, उसमें के बारे में कुछ बता सकते हैं?
कृषि कृषि में भी एकदम हमको लगता है कि यहाँ कुछ है ही नहीं है। जो यहाँ के जीते थे वो कुछ काम नहीं करते हैं। बैजनाथ राय जीते थे वो आज पाँच साल होने चला, वो भी कुछ नहीं कर रहे हैं।
शिक्षा व्यवस्था के बारे में सर कुछ बताएंगे आप?
जी, शिक्षा व्यवस्था के बारे में देख रहे हैं कि हमारे विद्यालय में जो है उत्क्रमित उच्च विद्यालय जगदीशपुर, उसका अपना जो एरिया है पाँच एकड़ का एरिया है ये, ठीक है, लेकिन कहीं भी आज तक चार दीवारी का निर्माण नहीं हो सका है। पिछले बीस सालों में और 2012 में ये अर्धनिर्मित भवन है विवेका चौधरी और उनके भाई अशोका चौधरी के द्वारा, जो आज तक लंबित पड़ा हुआ है। और यहाँ पर आए दिन जो है गलत काम हुआ करते हैं। इस पंचायत के जो लोग कुछ ऐसे असभ्य लोग हैं, जो असामाजिक तत्व के लोग हैं, जो यहाँ पे रात को शराब पीने का काम करते हैं।
असामाजिक तत्व लोग।
और इतना ही नहीं, शराब पीने के बाद जो है बोतल जो हमारे विद्यालय के कैंपस में फोड़ा फोड़ते हैं, विद्यालय के दरवाज़ा को तोड़ते हैं। आए दिन हम लोग जो उसका रिपेयरिंग कराते हैं, आए दिन लोग हमको नुकसान देते रहते हैं।
प्रशासन की इसकी सूचना आपने दिया?
प्रशासन को इसके सूचना सूचना दिया, लेकिन उनको अभी तक वो हमको रिसीविंग तक नहीं दिए।
एक बार लैपटॉप चोरी हो गया था।
आइए हमारे साथ और भी लोग हैं, मैं उनसे भी जानता हूँ। सर, क्या है स्थिति, कुछ बताएंगे आप भी?
सर यहाँ का स्थिति ये उत्क्रमित उच्च विद्यालय जगदीशपुर की जब बातें किया जाए तो ये इस क्षेत्र में विशेषकर ये बहुत लंबे चौड़े पोषक क्षेत्र में आता है और निश्चित तौर पे यहाँ के बच्चों के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन भी है। यहाँ विद्यालय में शिक्षक भी अच्छे हैं, सारे लोग विद्यालय के प्रति हमेशा काम करते हैं, लेकिन यहाँ की व्यवस्थाएं कुछ कुछ ऐसी है बच्चों के अनुसार सुविधाएं जो होनी चाहिए मिनिमम रिक्वायरमेंट वो नहीं होने के कारण कभी कभी शिक्षक मायूस हो जाते हैं। तो हम लोग चाहेंगे कि यदि यदि ये गोद लिया गया है तो सांसद महोदय जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो इसको फुलफिल करे, सो दैट हम लोग स्कूल के सारे जो भी अनकम्प्लीटेड अरेंजमेंट है उसको अरेंज करके विद्यालय का और यहाँ हम लोग गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने की काम करें।
ग्रामीण सड़क जो आप लोग के यहाँ है उसकी क्या स्थिति है?
सर एक्चुअली हम लोग यहाँ का तो है नहीं है, हम लोग तो दूसरे जगह, लेकिन ग्रामीण तो है नहीं, हम लोग शिक्षक हैं इस विद्यालय का, तो ग्रामीण इशू को तो हम लोग बहुत बता नहीं सकते, यहाँ के लोकल लोग ही बता सकते हैं, लेकिन विद्यालय से रिलेटेड जो भी इशूज है उसकी बातें कर सकते हैं।
तो और और भी लोग हैं हमारे साथ, मैं उनसे ही बात करता हूँ। सर, आपके यहाँ सड़कें की क्या हालत है?
सड़कें तो खैर देखने लायक है एकदम ये क्या बोलते हैं उसको ग्रीन रिकॉर्ड रिकॉर्ड इसको मैंने किया जा सकता है यहाँ के सड़कों को।
हम्म।
बेहतर पुरस्कार के लिए यहाँ के सांसद महोदय के द्वारा जो हम लोग को सपने दिखाया गया था कि अच्छे सड़क देंगे अच्छा सब तरह का व्यवस्था देंगे, खेल का मैदान देंगे, स्टेडियम देंगे, वो सब सारे सब कागज़ में ही, सपने में ही रह गया। आज तक वो धरातल पर उतरा नहीं। यहाँ की सड़कें एक कदम चलने के लायक नहीं है, गाड़ी से क्या पैदल चलने में भी मुश्किल होती है। यहाँ की ये व्यवस्था है।
तो आप सुन रहे थे सांसद आदर्श ग्राम योजना की कहानी, ग्रामीणों की जुबानी, live लगातार के लिए मरकज चौक चोपनाडीह Koderma से संध्या आंचल के साथ मैं अरुण बर्नवाल।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar डॉट इन के साथ।